हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब क्रिप्टोकरंसी मार्केट एक बार फिर से प्रेशर के अंदर है और बिटकोईन का प्राइस 39,000 डॉलर से नीचे चल रहा है और बड़े आल्ट कोईन्स की बात करें वो भी 8 से 10 परशंट तूटे हुएं तो क्रिप्टोकरंसी मार्केट का खासकर बिटकोईन और सोलाना के बारे में लोग पूछ रहे हैं उसका क्या लगता है वो आपको बताएंगे और सपोर्ट ररेस्टन्स कहा है वो आपको बताएंगे साथ के साथ में बात करेंगे जो एरड्रॉप आज है 27 मई टेरा लूना क नया जो टोकन है उसका एरड्रॉप होने वाला है किसको क्या मिलेगा वो भी आपको बताएंगे साथ के साथ में बात करेंगे कि भाया जो एक्जिस्टिंग टोकन है क्वाइन है उसका क्या होगा कौन से एक्चेंजिस को कि जातर एक्चेंजिस पर तो वो ट्रेड ही नहीं तो बने रही है हमारे साथ में चैनल पहली बार आये तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ओवरल क्रिप्टोगरंसी मार्केट के अंदर देखते हैं ग्लोबल मार्केट के अंदर एक असमंजस किस्तिती है और उसका इंपेक्ट हमें ओवरल क्रिप्टोगरंसी मार्केट पे भी यहां देखने को मिल रहा है लेकिन इंटरस्टिंग बात जब हम अपसवार करते हैं ओल्ट कोईंस जादा टूट रहे हैं बिटकोईन फिर भी यहां 28, 39, 30,000 डॉलर पे स्टेबल करने की कोशिश कर रहा है पिछले 2-3 हफतों से लेकिन अगर मैं डॉमिनेंस को देखता हूँ और बिटकोईन की डॉमिनेंस अगर आप देखते हो पिछले 2-3 हफतों के अंदर यानि की 10-15 दिन के अंदर तो कितनी भड़ी है 46 यानि कि आप अवरॉल क्रिप्टो करनसी मार्केट एक तरफ और बिटकोईन एक तरफ इस टाइम पे हमें बिटकोईन की डॉमिनेंस से दिखता है अगर आप देखते हो जब भी ऐसा होता है 27, 28, 29,000 डॉलर के आसपास यह मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पर हमें एक एक्क्यूमिलेशन देखने को मिल रही है यहाँ पर एक्क्यूमिलेशन का मतलब आप समझते हो जब भी एक्क्यूमिलेशन यहाँ तो अगर मार्केट के अंदर पैनिक होता तो यहाँ गिरा है तो यह 22,000 डॉलर आना चाहिए था ना लेकिन पिछले अगर 2-3 हफते हो 10-15 दिन से अगर यह एक्क्यूमिलेशन हो रही है इसका मतलब है यहाँ पर माल बटोरा जा रहा है वेल्स के तुरू एक पैनिक जो है मार्केट के अंदर है उसका फायदा उठाया जा रहा है आने वाले टाइम के अंदर हमने पहले भी ऐसी चीज़े देखी है और आने वाले टाइम के अंदर भी आपको दिखेगा कि यहाँ से एक recovery due दिखती है ध्यान रखेगा 30,000 डॉलर एक psychological यहाँ पे resistance इस टाइम पे है अगर मैं technically बात करता हूँ तो इसके लिए important support जो इसने भी recently low बनाया था लगभग 25-26,000 डॉलर के बीच में वो इसके लिए support का काम करता है और अभी की बात करते हैं तो 28,000 डॉलर इसके लिए support का काम कर रहा है तो अगर यहाँ टिका रहता है तो everything is good और जितनी देर यहाँ रहता है इसका मतलब है यहाँ पे एक अच्छी strong support इसको मिल रही है और यह बना रहा है एक और interesting बात किया अगर overall बड़ी बड़ी companies या institutions की बात करते हो जो पिछले साल enter किये थे उनकी average भी 25-26,000 डॉलर के आसपस आती है तो यहाँ ध्यान रखेगा उनको भी जो है चुबेगा अगर यह नीचे जाएगा और वो इतनी असानी से market को नीचे नहीं जाने देंगे बिटकोईन को नीचे नहीं जाने जाएगे हमें लगता है यहाँ एक support है और जो है इसका bounce back due हमें यहाँ पे दिखता है तो बिटकोईन की बात करें तो immediate resistance इसकी 30,000 डॉलर है और उसके बाद जाता है तो 34,000 डॉलर और एक ultimate जो इसका target अभी short time में लेके चल सकते हो हमें दिखता है 37,000 से 38,000 डॉलर के बीच में दोस्तो बहुत सारे लोग हमसे Solana को लेके भी पूछ रहे हैं Solana की अगर मैं बात करता हूँ तो जहां से यह चला था लगभग वहीं पे यह वापिस आ चुका है 40 डॉलर के आसपास इसको एक important support है अगर यह यहां नहीं टिकता है तो भया फिर हो सकता है यह आपको 25 से 30 डॉलर भी दिखे no doubt transaction fast करता है जादा transaction करता है काफी बड़े-बड़े exchanges है इसको back किया लेकिन जो एक दौर आता है ना कि जो project थे वो इसको ज़्यादा कुछ खास नहीं कर बारे और उसका impact हमें solana के price पे देखने को मिल रहा है अगर आप entry देख रहे हो तो हमें लगता है अगर bitcoin यहां sustain भी करता है यहां से 2-3,000 डॉलर और उठता है तो यह 25-30 डॉलर पे आ सकता है वहां आप इसके अंदर एक entry ले सकते हो और एक-दो साल के लिए भूल जाओगे तो हमें लगता है कि यह 100-120-200 डॉलर कुछ भी आने वाले time के अंदर आपको देखने को मिल सकता है यह हमें लगता है बाखी आप अपना risk खुद decide कीजेगा क्या है और सारी चीज़े उससे आप से कीजेगा टेरा लूना को लेके हम बाद में कवर करेंगे क्योंकि बहुत कुछ उसके अंदर कवर करना है लेकिन इंट्रस्टिंग बात क्या है GMT को लेके भी हमसे लगातार लोग पूछ रहे हैं कि भाया क्या हुआ दोस्तों जब भी ऐसे move to earn, play to earn जो project होते हैं वो उनमें एक दौर आता है जब market अप जाती है तो इनके अंदर भी हमें लगता है बहुत सारे पैसे कमा रहे हैं और बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर पैसा भी कमाया लेकिन एक saturation level आता है और उसके बाद हमें इसको जो है जुसका crazy होता है वो नीचे जाता दिखता है और यहाँ पे जो अभी बड़ा reason निकल के आ रहा है दो बड़े reason निकल के आ रहे हैं एक तो सबको पता है कि China जो है इसको mid of July से ban करने वाला है वहाँ पे आप इस चीज को play नहीं कर पाऊगे यानि कि वहां से earn नहीं कर तो एक major जो portion है जो इसको use करते हैं लोग वहाँ से हट जाएगा तो इसका हमें fall जो है देखने को मिल रहा है और 38% से जाद आगर आप देखते हो GMT पिछले 24 से 48 घंटे के अंदर गिरा है और लगातार पिछले एक दो हफते से यह हमें गिरता दिख रहा है अभी भी देख जो लूना है ना उसके crash को predict किया था और बोला था कि भाई बहुत बुरी तरगी देगा ponzi ponzi और यह लगबाग 16 फरवरी को इन्हों बात की थी एक महीने पहले और उनकी बात करते हैं उसी account ने GMT को लेके भी 17 मही के आसपास एक prediction की थी कि यह एक बेकार coin है और अगर आप कि आपको भी समझना चीए हाँ पर देखते हो GMT जो है एक SI coin है जो देर सवेर में खतम ही होना है और आप देखोगे कि यह लगातार एक hype create हुई लोगों ने कुछ पैसे dollar से इसके अंदर 4 dollar तक पहुँच गया और उसके बाद अभी देखोगे तो वहीं आ गया जहां से यह लगबख चलना शुरू हुआ था अब जो logic इसके पीछे का वो समझेगा आप चल रहे हो उससे dollar कमा रहे हो लेकिन भाया किसके expenses पे आप कौन buy कर रहा है जो आप चल रहे हो उस आपके चलने से किसी और को क्या फायदा है सिरिफ यह coin को जो है एक hype किया गया था और उसकी व list होते हैं वो wait करते हैं जब market इतनी hype पे हो आपको क्या लग रहा है वो यहाँ पे wait कर रहे होंगे जायतर लोग तो यहाँ पे एक project के अंदर hype पे आके अपना माल बेचके निकल गए होंगे और अभी भी बहुत सारे लोग होंगे जो expect कर रहे होंगे long term के अंदर ये एक किसे कमाए लेकिन अगर अभी आप सोच रहे हों यहाँ पे entry लेने की तो शायद आपके लिए यह बहुत गलत decision होगा बाकी आप खुद भी decide कीजेगा अब दुस्तों बात करते हैं Luna को लेके अच्छी बात क्या है एड्रॉप हुआ नहीं है लेकिन जो Luna coin था अभी तो Luna ही क्या है लेकिन उसका नाम coin market cap या बड़े बड़े जितने भी एक्चेंजिस है उस पर Luna क्लासिक कर दिया है LUNC उसका ticker कर दिया है जैसे कि हमने आपको बताया था Airdrop के बात कोई खास use case नहीं रहने वाला है और यह आपको dump होता दिखेगा और फिलाल देखोगे जितने भी एक्चेंजिस है उसके आपको और dump होता दिख रहा है क्योंकि इसका कोई future नहीं है क्योंकि इसको replace कर देगा जो इसका नया coin होगा जो actual chain होगी टेरा और उसका नाम होगा यह देखो टिकर भी आ गया है coin market cap coin geek को पे देखते हो लेकिन जब यह launch होगा तो यहाँ पर जितने भी बड़े-बड़े exchanges है अच्छी बात क्या है क्योंसे बड़ी बात है अभी जो पूछ रहे हैं कि जायतर जो है trading जो है exchanges ने इसकी बंद कर दिया है किसी exchange पे हम टेरा classic को जो है trade कर सकते हैं अगर आप देखते हो जितने भी बड़े-बड़े exchanges हैं तो यहाँ पर अगर कू कोई की बात करते हैं वहाँ पे आपको यह फिल अभी भी trade हो रहा है तो कू कोई के उपर बड़ा innovative काम करते हैं वह फटा-फट से implement करने कोशी करते हैं तो आपका अगर account नहीं है तो वहाँ account जरू बना लिजेगा in future इसका आपको वहाँ पे हम जो भी नए coins होंगे वह भी share करेंगे नीचे description में हमने इसका भी link दे दिया ह तो अगर account नहीं है तो कम से कम आप account बना के रख लिजेगा और top exchanges के अंदर ये already आता है अब मैं बात करता हूँ कू कोई इंडियन exchanges का क्या update है दोस्तों यहाँ पर जो update निकल के आ रही है वजीर X की बात करें तो उनका कहना है अभी तक इनके पास में कोई update नहीं है लेकि पीस के ये इनकी update है बाकी coin DCX की बात करें तो वो इसको support कर रहा और बाकी और कोई भी Indian exchanges से related update हाएगी हमें लगता है कि जातर जितने भी exchange होंगे top के Indian exchanges वो भी देर सवेर आपको इसको support करेंगे तो घबराने की जरुरत नहीं है यहाँ पर अगर नहीं करेंगे तो लोगों लूना का है जो eligible होंगे वो किस आप से decide होगा वो decide होगा pre attack से पहले और post attack pre attack मतलब crash से पहले और crash के बाद में ठीक है तो pre attack से बात यानि कि 7 मई से पहले अगर आपके पास होंगे जिसका block number होगा 7544910 तो आपको अलग तरीके से airdrop मिलेगा और post attack जो अभी आँ ट्रेड कर रहे हैं उसके बाद वालों को अलग तरीके से या मिलेगा अब किसको क्या मिलने वाला है वो आप समझेगा अगर pre attack से पहले 10,000 से कम आपके पास हैं तो आपको वहां पे 30% जो भी नया airdrop कर रहे हैं तो उसके अंदर 30% total 100% आपको मिलेगा लेकिन 30% unlock होगा यानि कि आप स साल के लिए वेट करना पड़ेगा और उसके बाद आपको 2-4 साल के अंदर यह मिलने वाला है तो ध्यान रहे हैं छोटे इंवेस्टर को कुछ ना कुछ unlock करके देंगे ताकि वह यहां से exit कर सकें लेकिन अगर बड़े इंवेस्टर हैं उनको 1-2 साल के लिए यहां वेट कर हैगा क्योंकि बहुत सारे लोग सस्ते रेट के चक्कर में पसे हैं उन्होंने देखानी supply जादा है तो 30 परसेंट तो वह साथ के साथ unlock कर देगे लेकिन 70 परसेंट जो है दो साल के अंदर वह distribute करेंगे छे महिने का उसका भी लॉक-इन रहेगा तो आप समझ लीजेगा इस जल्दी आपके साथ में शेयर करेंगे अब यहां पर जैनेसिस जो ब्लॉक होता है जैसे ही नई चेन लॉंच होगी और उसका पहला ब्लॉक बनेगा तभी साथ के साथ यह airdrop आपको मिल जाएगा तो इस इस आप से आपने करना है बाकी और सिनारियों के लिए इन्होंने पूरा एक आर्टिकल दिया हुआ है मैं नीचे डिस्क्रिशन में आपको दे दूँगा इसका लिंक इससे आप और पढ़ सकते हो जायतर जो एक्सचेंजिस हैं जायतर जो इनके नेट्र को सपोर्ट करने वाले हैं वो इनको सपोर्ट करने हैं विच इस गुड़ सिगनल ब अगर आपकी कोई और क्वेरी है तो हमें कमेंट में जरू पूछेगा हम उसका भी जो है आपको रिपलाइ करने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए होगी काम की लगी होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज हुआ हुआ है